Shri शिवाय नमस्तभ्यम दोस्तों, जय माता दी। भगवान शिव जी और माता रानी आपकी हर मनोकामना पूरी करे, इसी कामना के साथ आज का वीडियो हम शुरू करेंगे। दोस्तों, नवरात्र चल ही रहे हैं, ऐसे में हमें सुबह शाम की पूजा क्या दोनों टाइम स्नान करके पूजा करनी चाहिए? जैसे हम सुबह तो स्नान कर लेते हैं, क्या हमको शाम की भी पूजा स्नान करके ही पूरी तरह से साफ स्वच्छ होकर करनी चाहिए? अगर हम शौच इत्यादि चले जाते हैं, दिन भर में दैनिक क्रियाएं करते हैं, शौच इत्यादि जाते हैं, तो क्या हमको शाम की पूजा बिना स्नान किए कर सकते हैं क्या? ऐसे मन में सवाल बहुत से आते हैं। तो आज आपको इस वीडियो में विस्तार से बतलाने वाली हूँ कि अगर आप शौच इत्यादि जाते हैं तो आप इस स्थिति में किस तरह से जो है वो शाम की पूजा कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको शाम की पूजा में स्नान आदि करना आवश्यक है या नहीं है, तो संपूर्ण जानकारी आपको देने वाली हूँ इस वीडियो में। तो वीडियो को पूरा ध्यान से अंत तक देखिएगा, सुनिएगा दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को छोटा सा एक लाइक कर दीजिएगा और अपने ही चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों, सबसे पहले एक बात आपको यहाँ पर स्पष्ट कर दूं कि ये नवरात्रि के नौ दिन विशेष रूप से माने जाते हैं। माता दुर्गा के नौ स्वरूपों की विशेष तौर पर पूजा की जाती है। ये नवरात्रि के नौ दिन विशेष इसलिए माने जाते हैं क्योंकि माता रानी स्वयं धरती पर आकर भ्रमण करती हैं और अपने भक्तों पर कृपा बरसाती हैं। ये नौ दिन विशेष हैं दोस्तों, आपको इस बात का ध्यान रखना है। अगर इन नौ दिनों में अगर आप सुबह की पूजा स्नान आदि करने के बाद कर रहे हैं तो एक प्रकार से आपको शाम की भी पूजा स्नान करने के बाद ही करनी चाहिए। नौ दिन दोस्तों सामान्य नहीं है, क्योंकि माता रानी स्वयं भ्रमण करती हैं धरती का, अपने भक्तों पर कृपा बरसाती हैं। इसलिए ये नौ दिन माता के नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है, जो एक प्रकार से बहुत ही विशेष महत्व रखती है। आपने सुबह की पूजा तो स्नान आदि करने के बाद कर ली, लेकिन आप शाम की पूजा में भी अगर विशेष तौर से स्नान कर लेते हैं और फिर पूजा करते हैं तो उसमें दिक्कत ही क्या है। आपने कलश की स्थापना की है विशेष तौर पर नौ दिनों के लिए, आपने अखंड ज्योत प्रज्वलित की है विशेष तौर से नौ दिनों के लिए, तो आपको शाम का स्नान अवश्य करना चाहिए। अब यहाँ पर प्रश्न उठते हैं कि हम शाम का स्नान नहीं कर सकते हैं, हम दोनों टाइम स्नान करके पूजा इत्यादि नहीं कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, हम दिन भर में बाहर जा रहे हैं, आ, कुछ कार्य कर रहे हैं, या हम घर में भी जा रहे हैं, बहुत से ऐसे कार्य हैं जो कर रहे हैं, कुछ ऐसी वस्तुओं पे भी हाथ जो है वो हम लगा देते हैं, जैसे कि आ, कचड़े के मतलब डस्टबिन में हाथ चला जाता है हमारा, और इस तरह से कुछ ऐसी वस्तुएं दिन भर में हम कहीं स्पर्श कर लेते हैं। तो देखिए, हमने विशेष तौर पे नौ दिनों की चौकी लगाई है, तो विशेष तौर से हमें शाम का स्नान करने के बाद ही पूजा करनी चाहिए। देखिए, अगर आप स्नान नहीं करना चाहते हैं तो आप अच्छे से मुंह हाथ धोकर आप पूरे जो है अपने वस्त्रों को बदल लीजिए और इस तरह से आप दूसरे वस्त्र धारण कीजिए साफ स्वच्छ। उसके बाद आप शाम की पूजा कीजिए, क्योंकि जो कलश की स्थापना है वो विशेष रूप में अपने आप में बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली है और महत्व रखती है। आपने जो अखंड ज्योत जलाई है उसमें भी माता का स्वरूप है, माता रानी खुद आकर उसमें विराजमान हुई हैं। तो इस तरह से जो है आप कर सकते हैं। अगर आप दूसरे टाइम नहाना नहीं चाहते हैं तो आप अच्छे से मुँह हाथ धुलिए, पूरे वस्त्रों को जो है वो आप बदल करके दूसरे साफ स्वच्छ वस्त्र धारण कीजिए। उसके बाद फिर आप शाम की पूजा कीजिए। सवाल आता है कि हम शौच इत्यादि गए हैं, हमने दिन भर में दैनिक क्रियाएं की हैं अपनी, तो शौच इत्यादि जाने के बाद क्या हम बिना स्नान किए पूजा कर सकते हैं? शौच इत्यादि जाने के बाद पूजा कैसे करें? तो देखिए, अगर आप शौच इत्यादि गए हैं, आपने दैनिक क्रियाएं की हैं, तो आपको नवरात्रि में क्या कभी भी कोई भी पूजा जो है वो बिना स्नान के नहीं करनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, अगर आप शौच इत्यादि गए हैं तो आप पूरी तरह से अच्छे से स्नान करिए, साफ स्वच्छ शुद्ध हो जाइए। उसके बाद आप साफ स्वच्छ वस्त्र धारण कीजिए, फिर उसके बाद आप पूजा कर सकते हैं। हाँ, लेकिन अगर आप शौच इत्यादि नहीं गए हैं या बाहर भी कहीं नहीं गए हैं, अगर आपको शाम की पूजा करनी है तो मैंने आपको बता दिया है, अगर आप स्नान करना नहीं चाहते हैं या किसी कारणवश तबीयत वगैरह के कारण नहीं कर पा रहे हैं ना, आपका शरीर नहीं चल रहा है, तो उस स्थिति में आप क्या करेंगे, अच्छे से मुंह हाथ धोएंगे, अपने पूरे वस्त्रों को बदलेंगे, साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करेंगे, उसके बाद आप शाम की पूजा करेंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको संपूर्ण जानकारी दे दी है। आशा करती हूँ ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने ही चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बहुत जल्द मिलते हैं दोस्तों एक नई जानकारी के साथ, एक नए वीडियो के साथ। तब तक श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। धन्यवाद दोस्तों।